भारतीय इतिहास का आठवां टॉपिक है राजपूत काल। बारहवीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर किसका शासक शासन था? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा तोमर वंश। बारहवीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर तोमर वंश का शासन था। अनंगपाल दिल्ली के तोमर वंश के संस्थापक थे। जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। कालांतर में जयचंद कहाँ और कब मारा गया? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा कन्नौज उन्नीस सौ, कन्नौज में ग्यारह सौ चौरानवे में। चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे मोहम्मद गोरी और कन्नौज के राजा जयचंद के बीच लड़ा गया, जिसमें जयचंद की हार हुई और वह मारा गया। मोहम्मद गोरी ने ही मार डाला। निम्न में से कौन से वंश ने भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा राजपूत। राजपूत वंश ने भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया। सातवीं बारहवीं शताब्दी का काल राजपूत काल कहलाता है। इस काल के महत्वपूर्ण राजपूत वंशों में राष्ट्रकूट वंश, चालुक्य वंश, चौहान वंश, चंदेल वंश, परमार वंश, प्रतिहार एवं गहड़वाल वंश आदि आते हैं। राजपूत वंश ने भारत के उत्तर भाग पर शासन किया, जैसे राजस्थान, दिल्ली, पंजाब, मध्य प्रदेश इत्यादि। पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित है? राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा पूर्वी। पाल साम्राज्य का विस्तार भारत के पूर्वी हिस्से में था। ठीक है। पाल साम्राज्य मध्यकालीन भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था, जो कि सात सौ पचास ग्यारह सौ इकसठ ईस्वी तक चला। इस साम्राज्य की स्थापना गोपाल ने की थी। इस वंश की राजधानी मुंगेर थी। पाल वंश का सबसे महान शासक धर्मपाल था, जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। पाल वंश का पहला शासक कौन था? राइट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा गोपाल। पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। वह एक योग्य और कुशल शासक था। गोपाल ने 750 से 770 ईस्वी तक शासन किया। वह बौद्ध मतानुयायी तथा नालंदा में उसने एक विहार का निर्माण कराया था, करवाया था या कराया था। भारतीय इतिहास का टॉपिक नाइन, सल्तनत काल। कुतुब उद दीन ऐबक किस राजवंश का संस्थापक था? आगे हैं। राइट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा गुलाम वंश। गुलाम वंश की स्थापना 1206 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। वह गौरी का गुलाम था। यह दिल्ली का पहला तुर्क शासक था। इसे लाख बख्श भी कहा जाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर में बनाई थी।
बनाई थी। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। यह गौरी का गुलाम था। यह दिल्ली का पहला तुर्क शासक था। इसे लाख बख्श भी कहा जाता था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी लाहौर में बनाई थी। कुतुब कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने डाली थी। दिल्ली का कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद तथा अजमेर का ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का काल क्रमानुसार सही क्रम क्या है? राइट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। काल क्रम अनुसार क्या है? चौथा क्या है? इल्तुतमिश हो जाएगा। तीसरा क्या है? खिलजी हो जाएगा। और तीसरे नंबर पर कौन है? शेरशाह आया था। लास्ट में अकबर। इनका ये काल क्रमानुसार है। इल्तुतमिश सम्मी वंश और 1240 1236 याद रखना, 1240 से 1236। अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी वंश बारह सौ छियानवे तेरह सौ सोलह। शेर शाह सूरी सूर वंश पंद्रह सौ चालीस पंद्रह सौ पैंतालीस। अकबर मुगल वंश पंद्रह सौ छप्पन और सोलह सौ पाँच। लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा बलबन। लौह और रक्त की नीति अर्थात कठोर नीति गुलाम वंशी शासक बलबन ने अपनाई। बलबन ने विद्रोहियों को कमजोर करने तथा सुल्तान की पद प्रतिष्ठा में वृद्धि करने के लिए यह नीति अपनाई। बलबन ने राजत्व सिद्धांत को ऊंचा करने के लिए सजता तथा पैबोस प्रथा का भी आरंभ किया। बलबन ने नवरोज उत्सव शुरू करवाया, जिसके शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था। राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। बी इब्न बतूता तेरह सौ तैंतीस ईस्वी मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आया था। यह मोरक्को अफ्रीका का निवासी था। इसका मूल नाम शेख फतेह अबू अब्दुल्ला या अब्दुल्ला मोहम्मद बिन बतूता था। मोहम्मद तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया। तेरह सौ बयालीस ईस्वी मोहम्मद तुगलक अपना राजदूत बनाकर चीन भेजा था। इसने अपना यात्रा वृत्तांत को रेहला में लिपिबद्ध किया। भारत पर तैमूर ने किस वर्ष आक्रमण किया था? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा तेरह सौ अट्ठानवे। तुगलक वंश के अंतिम शासक नसरुद्दीन मोहम्मद तेरह सौ चौरानवे चौदह सौ बारह ईस्वी के शासनकाल में तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में मंगोल आक्रमणकारी तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था।
किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी? राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। तुगलक वंश का संस्थापक गाजी मलिक या गयासुद्दीन तुगलक था। इसका संबंध करौना जनजाति से था। करौना जनजाति। गाजी मलिक 8 सितंबर 1320 को गद्दी पर बैठा। इसने सिंचाई के लिए कुएँ तथा नहरों का निर्माण कराया था। इसने तुगलकाबाद नामक नगर की स्थापना भी की थी। इस वंश में तीन योग्य शासक हुए, गयासुद्दीन, उसका पुत्र मोहम्मद बिन तुगलक और उसका उत्तराधिकारी फिरोज तुगलक। दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल की अवधि क्या थी? राइट ऑप्शन इसका ए हो जाएगा बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह। दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल की अवधि बारह सौ छियानवे तेरह सौ सोलह ईस्वी तक थी। उसका साम्राज्य अफगानिस्तान से लेकर उत्तर मध्य भारत तक फैला था। अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत के खिलजी वंश का दूसरा शासक था। अलाउद्दीन खिलजी के प्रमुख विजय अभियान गुजरात विजय बारह सौ अट्ठानवे, जैसलमेर विजय बारह सौ अट्ठानवे, रणथंभौर विजय तेरह सौ एक, चित्तौड़ आक्रमण तेरह सौ तीन। खिज्र खान निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित था? राइट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा सैयद वंश। खिज्र का दिल्ली सल्तनत से सैयद वंश चौदह सौ चौदह चौदह सौ पचास ईस्वी का संस्थापक था। इसने मंगोल आक्रमणकारी तैमूर को सहयोग प्रदान किया था। बदले में तैमूर ने इसे लाहौर, मुल्तान और दीपालपुर की सूबेदारी सौंपी। ध्यातव्य है कि खिज्र खान ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, बल्कि वह रैयत ए आला की उपाधि से ही संतुष्ट रहा।